कुछ देर तक उसके अंदर मैं डूबने के बाद जब मैं क्या है वास्तविक रूप में आता हूँ तो ऐसे लगता है कि ये मेरा दूसरा जन्म है। सारी दुनिया भी आ जाए फिर भी वो पीछे नहीं हटते थे। इस तरह का उनका व्यक्तित्व था। जो सामने वाला अगर कोई नाराज हो जाए उनको इस तरह से चिढ़ाते कि वो उसके कलीजे यानी कलीजे पर वार होता, यानी कलीजे कटने जैसे था, इतनी बुरी तरीके से उसे चिढ़ाया करते। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे सेकेंड सेम के B.BA के जितने भी विद्यार्थी हैं, आप सबका मेरी कक्षा में स्वागत। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, जो इस Semester आपके लिए गद्य मंजूषा के अंतर्गत जो पाठ है तीस बरस का साथी RAMVILAS SHARM, इस पाठ के बारे में ही आज मैं आपको जानकारी दूंगी। पहले हम इस पाठ के जो लेखक हैं अमृतलाल नागर, इनके बारे में संक्षिप्त में जानेंगे। अमृतलाल नागर, इनका जो जन्म है वो 17 अगस्त 1916 में हुआ और इनकी प्रमुख रचनाएं हैं शकीला की माँ, धर्म संकट, जुलाब की गोली, एटम बम, 14 अप्रैल, एक था गांधी, जय पराजय, लखनवी होली आदि। ये सब इनकी प्रमुख रचनाएं। इनकी मृत्यु जो है सन 23 फरवरी 1990 में इनकी मृत्यु हुई। 30 बरस का साथी RAMVILAS SHARM जो आपके लिए है वो एक संस्मरण है। इसमें अमृत लाल नागर जी जो हैं वो अपनी स्मृतियों को यहाँ पर लिखे हैं। ये एक क्या है अनमोल निधि है। ये एक संस्मरण जो है साहित्य की एक अनमोल निधि है। इसमें जो सच्चे मित्र होते हैं, जो कि ये एक दूसरे का किस प्रकार साथ देते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं और वो कितने ईमानदार होते हैं, कितने सच्चे होते हैं, ये सारी बातों को इन्होंने इस संस्मरण द्वारा बताया है। अमृतलाल नागर जी ने ये जो संस्मरण है वो बहुत अच्छी तरह से लिखा है। इसकी भाषा शैली भी इतनी ही अच्छी है। यहाँ पर डॉक्टर के पुराने पत्रों के संजो कर बैठा हूं। सन 40 से लेकर 64 तक के पत्र लिफाफे। यहाँ पर कहा जाता है कि बहुत सारे जो पत्र हैं वो सब कुछ निकाल कर बैठे हैं। 40 से लेकर 64 तक, 40 से लेकर 64 तक के जो भी पत्र और लिफाफे हैं वो सारे निकाल कर बैठे हुए हैं।
और पोस्टकार्ड और अंतर्देशीय पत्र के कागज, अंतर्देशीय का अर्थ है इंग्लैंड लेटर, ये सारे पत्र पर लिखी गई चिट्ठियों की नुमाइश लगी है। यानी इतने सारे जो पत्र हैं वो सामने इकट्ठा करके बैठे हुए हैं। इन ढेर सारे तिथियों और वर्षों के हुजूम से गुजरते हुए मेरा मन स्मृतियों की नशीली तरंगों से भर उठा है। सारी चिट्ठियां जो कि इनके मित्रों की थी, ये यानी इनके मित्रों के भी इसमें कुछ पत्र थे, बहुत सारी चिट्ठियां थी, उसे संजो कर बैठे हैं। तो जो है यहाँ पर जो गुजरी हुए मेरी स्मृति, वो बता रहे हैं कि जो गुजरा हुआ मेरा पल है, वो जो स्मृति है, जो यादें हैं, वो फिर से ताज़ा हो रही है। नशी-, यानी यहाँ पर नशीली तरंगों से भर उठे हैं, यानी वो फिर से यादें जो हैं तरंगों की भांति जो है इनको याद आ रही है। इन पत्रों के बहाने ये यादें कहीं-कहीं देर तक टिक जाती है। इन पत्रों के, जब ये पत्र लेकर मैं पढ़ता हूँ तो कहीं-कहीं ये यादें जो हैं मेरे मस्तिष्क में बहुत देर तक टिक जाते हैं, वो यादों में मैं खो जाता हूँ। इस तरह से यहाँ पर लेखक कह रहे हैं। और जब उनसे उभर कर अपने वर्तमान में आता हूँ तो लगता है कि विकास की अटूट परंपरा से जुड़े रहने के बावजूद भी किसी दूसरे जन्म में आ गया हूँ। जब वो स्मृति, जो यादें हैं, कुछ देर तक उसके अंदर मैं डूबने के बाद जब मैं क्या है वास्तविक रूप में आता हूँ तो ऐसे लगता है कि ये मेरा दूसरा जन्म है, यानी मैं दूसरे जन्म में आ गया। तो ये अधेड़ उम्र, उसकी जिम्मेदारियां, सुख दुख थोड़ी देर के लिए सब भूल गया। जब मैं यादों में डूब जाता हूँ उन पत्रों के सहारे, ये जो मेरी अधेड़ उम्र है इसमें सुख और दुख और जो है थोड़ी देर के लिए मैं सारे, ये सारी बातों को भूल जाता हूँ। जो वर्तमान में मैं जिस यानी वर्तमान में हूँ, जो वास्तविक रूप में मैं हूँ, ये सारी चीजें जब मैं यादों में डूब जाता हूँ इस पत्रों के सहारे, जो पत्र हैं उसे पढ़ते हुए, वो चिट्ठियों को पढ़ते हुए अपने संस्मरण में यानी यादों में जब मैं डूब जाता हूँ तो ये सारा मैं भूल जाता हूँ। 19-20 बरस की लड़काई उम्र में यानी अपने दिन देखने, जो इनकी जब उम्र उन्नीस और बीस बरस की थी, वो छोटा सा लड़कपन था। उन्नीस और बीस बरस का जो लड़कपन है, उस अपने उन दिनों में मैं खो जाता हूँ, उन यादों में मैं क्या है खो जाता हूँ, उसे देखने लगता हूँ। लखनऊ विश्वविद्यालय के, लखनऊ विश्वविद्यालय के छात्र श्याम वर्ण के चेहरे, पतली रेखा सी मूछें, पतली रेखा सी मूछें और यानी कसरती बदन, कसरती बदन वाले नवयुवक रामविलास शर्मा मेरे ध्यान ध्यान दृष्टि के सामने इस समय एकदम सजीव मूर्तिमंत होकर खड़े हैं। जब मैं उन्नीस और बीस बरस का था, जबकि मैं लखनऊ विश्वविद्यालय में जो है मेरी पढ़ाई हो रही थी, मैं उस समय वहां पर था, तो उस वक्त जो एक छात्र था जो कि श्याम रंग का यानी काला या सांवले रंग का जो एक क्या है छात्र था, जिसकी पतली सी मूछें और जो है कसरती बदन जिसका था, वो एक नवयुवक जिसका नाम रामविलास शर्मा था, वो मेरी स्मृति में आ जाता है, वो मेरी ध्यान दृष्टि में, मेरे यादों में, मेरे ध्यान दृष्टि में क्या है वो सामने आ जाते हैं। इस तरह से अपने मित्र रामविलास शर्मा की यादों में जो है लेखक खोते हुए इसे कह रहे हैं। फिर समय एकदम सजीव, फिर वो समय जो है एकदम सजीव हो जाता है, मूर्तिमंत होकर वो जो रामविलास शर्मा है, जो मेरे मित्र हैं, मेरे क्या है मेरी यादों में वो क्या है खड़े हो जाते हैं, वो मेरे सामने आकर खड़े जैसे कि उस समय की बातें जो है मुझे याद आ जाती है, जिस समय रामविलास शर्मा और मेरी यानी मित्रता हुई, किस प्रकार मित्रता हुई, कैसे हमने समय बिताए, सारी बातें जो है सजीव होने लगती है। इस तरह से लेखक यहाँ पर कह रहे। जहां तक याद पड़ता है वे सन उन्नीस सौ चौंतीस में झांसी से इंटरमीडिएट पास करके यहाँ पढ़ने आए। नाइनटीन थर्टी फोर में, नाइनटीन थर्टी फोर में झांसी से उन्होंने इंटरमीडिएट परीक्षा को पास करके यहाँ पर आए थे, लखनऊ विश्वविद्यालय में आए तो पढ़ने आए थे। मेरी पहली भेंट उन्नीस सौ पैंतीस के मार्च महीने में होली के एक या दो रोज बाद हुई थी। तो यहाँ पर अमृत लाल जी कहते हैं कि मेरी जो भेंट है मेरे मित्र से रामविलास शर्मा से क्या है उन्नीस सौ पैंतीस के मार्च महीने में होली के एक या दो दिन बाद उनसे हुई थी। रामविलास शर्मा लखनऊ आने के कुछ ही अरसे के बाद निराला जी से उनकी भेंट हुई थी। जब वो लखनऊ विश्वविद्यालय में पढ़ाई के लिए आए थे, उसके क्या है कुछ ही अरसे के बाद जो निराला जी हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, उनसे इनकी भेंट हुई। महाकवि रामविलास से बहुत प्रभावित हो गए थे। निराला जी जो हैं वो क्या है रामविलास शर्मा से बहुत ज्यादा ही आकर्षित हो गए थे, बहुत ज्यादा ही प्रभावित हो गए थे। मुझसे मिलने पर अक्सर जो है रामविलास की प्रशंसा किया करते थे। जब भी क्या है अमृतलाल से, अमृतलाल नागर जी से, लेखक से मिलते थे, तब जो है ज्यादातर जो है रामविलास शर्मा जी हैं उनकी ही तारीफ है, उनकी ही प्रशंसा इनके सामने किया करते। बड़ा तेज है ये, डॉक्टर बनेगा एक दिन, अपने गुरु सिद्धांत को भी अंग्रेजी में पछेड़ेगा। यहाँ पर पछेड़ेगा, यहाँ पर वो बताते हैं कि बहुत ज्यादा ही चतुर है वो विद्यार्थी, बहुत ज्यादा ही चालाक है और वो अंग्रेजी में जो है क्या है अपने गुरु को भी पीछे कर देगा, ऐसा क्या है वो जरूर डॉक्टर बनेगा, ऐसा वो एक छात्र है, इस तरह से कहते थे। मेरे मन पर अपरिचित रामविलास शर्मा का रोब छा गया, जो कि अभी क्या है इनका लेखक से इनका परिचय अभी तक नहीं हुआ था रामविलास शर्मा जी का। तो ऐसे अपरिचित मित्र के प्रति जो है रोब सा छा गया था लेखक। तो यहाँ पर अभी इन दोनों की मित्रता नहीं हुई थी, एक दोनों की पहचान नहीं हुई थी उस वक्त। एक बार श्री राम रोड स्थित सरस्वती पुस्तक भंडार की दुकान पर मालिक श्री रामविलास पांडे ने मुझे बताया कि ये रामविलास शर्मा जा रहे हैं, पर वे मेरे देखते देखते ही आंखों से ओझल हो गए। यहाँ पर लेखक के मन में उनके प्रति एक रोब था, उनसे मिलने की एक तड़प थी, उनको देखने की एक तड़प, लेकिन वो अभी तक उनसे मिल नहीं पाए थे। तभी जो है रामविलास पांडे जो है, जो सरस्वती पुस्तक भंडार की दुकान के मालिक थे, उन्होंने बताया कि जो जा रहे हैं यहाँ पर से जो जा रहे हैं वो जो है रामविलास शर्मा जा रहे हैं। तो ये जो है लेखक उनकी ओर देखते हैं, ऐसे देखते देखते उनकी आंखों से वो ओझल हो जाते हैं, नहीं वहां से वे चले जाते हैं। जो लेखक हैं इनके पिता का देहांत हो जाता है। तो महाकवि जो निराला जी थे इनके घर के चक्कर लगाकर जाया करते थे। फिर एक दिन जो होली के बाद क्या है लेखक निराला जी के घर गए, जो कि नारियल के नारियल वाली गली में इनका घर था।
वहां पर जाते हैं तो जो महाकवि यानी निराला जी जो है वो तुलसी दास लिख रहे थे या लिखने की तैयारी में थे, यहाँ पर लेखक कहते हैं। तो जब मैं वहां पर गया उसी दिन जो है रामविलास शर्मा जी से मुलाकात हुई। निराला जी बहुत ही हर्षता से बहुत ही अच्छी तरह से उनका परिचय करवाया और यहाँ पर अंग्रेजी के जितने भी यहाँ पर जो भी पोएट हैं, ऑथर है, उनके बारे में चर्चा हुई। तो वहाँ पर जो इनका अचूक ज्ञान था, निराला जी बहुत ज्यादा ही रामविलास शर्मा जी से प्रभावित हुए थे। इनका अचूक ज्ञान अंग्रेजी में था। तो इस तरह से उनकी मुलाकात यानी लेखक की मुलाकात जो है वो रामविलास शर्मा जी से होती है। फिर इसी तरह से वो थोड़ी यानी एक दो बार या तीन बार इस तरह से मिलते हैं और बहुत संकोचता एक क्या है उनका चरित्र था, लेकिन फिर भी वो क्या है इन क्या है संकोचते हुए ही एक दो बात क्या है ये किया करते थे। इस तरह से उनकी मित्रता शुरू हुई। यहाँ पर उनके मित्रता किस प्रकार से हुई इसके बारे में लेखक कहते हैं। अमृतलाल नागर जी तीस बरस का साथी रामविलास शर्मा संस्मरण में रामविलास जी के व्यक्तित्व के बारे में इस प्रकार कहते हैं कि इनका जो व्यक्तित्व है वो प्रेम चर्चा शून्य रहा, वो और जहां वो यानी डट गए वहां अंगद के पांव की तरह चिर था। जहां वो डट जाते वो अंगद का जो पांव है इस तरह से चिर था। तो अगर सारी दुनिया आ जाए मगर उनको अपनी जगह से हटा नहीं सकता था। जब किसी बात पर वो डट जाते, सारी दुनिया भी आ जाए फिर भी वो पीछे नहीं हटते थे। इस तरह का उनका व्यक्तित्व था। ऐसे व्यक्ति टूट भले जाए मगर झुक नहीं सकते। उनका व्यक्तित्व ऐसा था कि क्या है यानी टूट सकते हैं लेकिन क्या है किसी और के सामने झुक नहीं सकते, ऐसा उनका व्यक्तित्व था। भ्रमती दृष्टियों से रामविलास के इस वैश्वरी अहम को लोग यानी देखते हैं। लोगों में ये भ्रम फैला हुआ था कि रामविलास ईमानदार तो हैं पर अक्कड़ बहुत, किसी से मिलकर नहीं चलना चाहते। इनके ऐसे व्यक्तित्व को देख लोगों में इस तरह की अफवाहें थी। लोग इस तरह से कहते थे कि हाँ रामविलास जो है वो ईमानदार है, क्या है बहुत ईमानदार तो है पर अक्कड़ उनमें बहुत ज्यादा है, उनमें अक्कड़ जो है बहुत, किसी से मिलकर चलना नहीं चाहते। इस तरह से लोगों में अफवाहें थी। ये बात गलत है। यहाँ पर लेखक कहते हैं कि ये बात जो है गलत है। और आगे वो कहते हैं कि रामविलास एक विनम्र और विनयशील व्यक्ति थे। वो एक विनम्र और क्या है, विनयशील व्यक्ति थे। रामविलास शर्मा में शहरी दुर्गुण नहीं था। रामविलास सौम्य, गंभीर, प्रतिभावान और यानी विचारक होने के कारण शहरी समाज के ऊंचे से ऊंचे लोग कई यानी संगत में बैठे उठने के अवसर सहज ही पाते थे। यहाँ पर देखिए, जो शहरी जो दुर्गुण होते हैं रामविलास शर्मा में बिल्कुल नहीं थे। वो जो है, जब वो क्या है, ऊंचे लोगों के साथ जब बैठा करते तो सभी उनसे आकर्षित हो जाते, उनसे आकर्षित हो जाते और क्या है, सहज ही उनके साथ मित्रता करने के लिए जुड़ जाते। वो एक सौम्य, गंभीर और जो है बहुत ही विनयशाली एक व्यक्ति थे। फिर आगे कहते हैं कि लोग उनसे आकर्षित भी बहुत हुआ करते थे और उन्हें अपनी स्नेह भी देते थे, बहुत ज्यादा ही उनसे आकर्षित भी हो जाते और उनको लोगों का स्नेह भी बहुत मिलता था। ऐसे स्नेहमयी क्या है रामविलास शर्मा जी। फिर आगे कहते हैं कि रामविलास में एक प्रबल दोष था, उनमें एक दोष भी था। उनके व्यक्तित्व के बारे में बताते हुए कह रहे हैं कि हाँ, लोग उनको जो है बहुत ज्यादा ही आकर्षित हो जाते हैं, उनसे स्नेह भी करते हैं और एक विनम्र भाव भी रहता और लोग उनको समझते थे कि क्या है, उनमें बहुत ज्यादा अक्कड़ था, क्योंकि वो यानी टूट जाना चाहते थे लेकिन किसी के सामने झुकना नहीं चाहते थे। इस तरह से लोगों में अफवाहें भी थी, लेकिन वो इस तरह से नहीं थे। ये गलत था कि वो एक विनम्रशाली, एक बहुत ही अच्छे चरित्र के व्यक्ति थे और उनमें एक दोष भी था। जब कोई उनसे कोई नाराज हो जाता, जब कोई उनसे नाराज हो जाता तो क्या है, वे क्या है, ढेर देहाती की तरह, एक देहाती की तरह जो है उनको जो इनसे चिढ़ जाता उनको जो है टीली लीली भोग वाली मुद्रा में जो है उनको चिढ़ाने लगते। जब वो ज्यादा चिढ़ने लगता, जो ये चिढ़ाते थे वो और भी तेज हुआ करता। यानी सामने वाला व्यक्ति जो है इनकी इस तरह से जो ये चिढ़ाया करते, इससे और भी ज्यादा चिढ़ता तो ये और भी तेज हुआ करते थे उसे चिढ़ाने के लिए। ये एक उनमें दोष था। रामविलास के तीखे व्यंग भरी पिस पिस वाली हंसी से बहुत से कलीजों पर क्या है तलवार से वार होते। उनका क्रोध का बाह्य प्रदर्शन आमतौर पर उनकी जहरीली हंसी और व्यंग वचनों के रूप में ही होता। अपने मित्रों, भाइयों और बच्चों के प्रति कर्तव्य निष्ठा रहे। तो यहाँ पर रामविलास शर्मा उनकी जो तीखी व्यंग और जो है फिस फिस करने वाली जो उनकी हंसी थी, ये बहुत सारों के कलीजों पर वार कर देती, यानी इतनी इतनी क्या है बुरी तरीके से वो चिढ़ाया करते थे। इसीलिए यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि उनमें एक दोष भी था, जो सामने वाला अगर कोई नाराज हो जाए उनको इस तरह से चिढ़ाते कि वो उसके कलीजे यानी कलीजों पर वार होता, यानी कलीजे कटने जैसे था, इतनी बुरी तरीके से उसे चिढ़ाया करते थे। और जो है उनका क्रोध का बाह्य प्रदर्शन जो है वो आमतौर पर उनकी जहरीली हंसी से ही होता, उनकी जहरीली हंसी द्वारा ही व्यतीत हुआ करती थी। RAMVILAS SHARM अपने मित्रों और भाइयों और बच्चों के प्रति कर्तव्य निष्ठा रहे। अपने मित्रों, भाई और जो है अपने बच्चों के प्रति वो क्या है कर्तव्य निष्ठा रहे। वे एक अच्छे पति, आदर्श शिक्षक और क्या है उम्दा पड़ोसी रहे। भले इंसान एक आदर्श क्या है उनका व्यक्तित्व था, वह एक आदर्श शिक्षक रहे, एक क्या है उम्दा पड़ोसी रहे और एक अच्छे पति भी साबित हुए हैं। वो एक क्या है एक भले इंसान के रूप में उनका व्यक्तित्व उमड़ आया। फिर HINDI के प्रति उनकी निष्ठा जो है, उन HINDI के प्रति उनकी निष्ठा जो है बहुत थी। उनकी आस्था और भक्ति अटल रही थी। HINDI के प्रति, HINDI भाषा के प्रति जो है इनकी जो निष्ठा और आस्था और भक्ति अटल रही थी। वो एक निर्भीक व्यक्ति थे, वो किसी से डरते नहीं थे। वो एक निर्भीक, किसी का भय नहीं था, ऐसे एक व्यक्तित्व इनका था। 1938 में इन्होंने चकल्लस नाम का एक पत्र निकाला जो साप्ताहिक पत्र था। उन्हीं दिनों बनारस से जो है एक पत्र निकलता था अल्लाह की राह पर। तो इन्होंने भी क्या है अपने पत्र का नाम अल्लाह दे रखना चाहते थे अपने मित्रों से क्या है बात करके, लेकिन ये नाम जो है इनको, ये नाम इनको इतना जचा नहीं और ना ही इनके मित्रों को। इस नाम पर इनके मित्र भी मजाक उड़ाते हैं। फिर जो है इन्होंने अपनी एक नई कहानी सुनाई। पत्र निकालने के प्रस्ताव पर भी, इस प्रस्ताव पर भी इसी दिन बातें हुई। डायरी के अनुसार उसी दिन बुधवार नरोत्तम जी से पत्र के संपादन के संबंध में तय किया। तो यहाँ पर क्या है इन्होंने एक, एक नई कहानी सुनाई और पत्र निकालने के प्रस्ताव पर भी इसी दिन बातें हुई।
पत्र निकालने के प्रस्ताव पर, पत्र निकालने के बारे में भी इसी दिन वो बातें हुई। डायरी के अनुसार उसी दिन बुधवार नरोत्तम जी से पत्र के संपादक के संपादन के संबंध में तय किया और बुधवार के दिन क्या है, पत्र के संपादन के संबंध में नरोत्तम जी से क्या है तय किया गया। फिर जो है एग्रीमेंट का मसौदा भी उसी दिन बनाया। एग्रीमेंट का जो मसौदा होता है, ड्राफ्ट होता है, उसी दिन वो बनाते हैं। पत्र का नाम उस दिन निश्चित ना हो सका, लेकिन पत्र का नाम जो है वो निश्चित ना हो सका। 6 जनवरी को रूप नारायण जी ने ही मस्करा नाम सुझाया। 6 जनवरी को जो पत्र का नाम जो है इन्हें नहीं सोच रखा था, वो नाम जो है रूप नारायण जी ने उस पत्र का नाम जो है मस्करा नाम जो है सुझाया था। सबको पसंद भी आया, ये नाम जो है सबको पसंद भी आया, लेकिन लेकिन रामविलास को ये तो ये नाम पसंद था, लेकिन रामविलास को ये तो ये नाम पसंद था, पर मस्करा से चकल्लस नाम उन्हें मन ही मन अधिक जज रहा था। यहाँ पर जो मस्करा तय किया गया था नाम रखने के लिए, जो कि रूप नारायण जी ने इसका सुझाव दिया था, लेकिन जो है रामविलास शर्मा जी को ये नाम पसंद आ रहा था, लेकिन इससे अच्छा नाम जो है यानी यहाँ पर जो मस्करा नाम था उससे इनको चकल्लस नाम जो है वो जज रहा था, यानी उनको वो नाम बहुत ज्यादा ही पसंद आ रहा था। रामविलास ने उसी नाम से आगे बढ़ाया, तो इन जो इनके मित्र थे रामविलास, वो नाम ही से आगे बढ़ाया है। सच पूछा जाए तो इन्हीं विलास चकल्लस प्रकाशन के डेढ़ वर्ष में ही मेरे अधिक निकट आए। वो बताते हैं कि हमारी मित्रता तो थी, उन्होंने सुझाव भी दिया, लेकिन जो इन्हीं निकट जो एक दूसरे से मित्र आते हैं वो जो है जो चकल्लस जो इनका क्या है जो चकल्लस जो निकला उसके डेढ़ साल के बाद इन दोनों में क्या है निकटता आई। इस तरह से यहाँ पर लेखक कह रहे हैं। रामविलास उन दिनों शायद एमए के अंतिम वर्ष में थे। रामविलास जो है एमए जो है उसके अंतिम वर्ष में थे, एमए कर रहे थे उसके अंतिम वर्ष में थे। तो यूनिवर्सिटी से लौटकर शाम को नित्य आते, क्या है यूनिवर्सिटी से लौटते हुए नित्य लेखक के घर आते और फिर यहाँ पर जो है नाश्ता, चाय, हुक्का, पान चलने लगता। फिर नाश्ता, हुक्का, पान ये सब कुछ वहां पर चलने लगता। योजनाएं भी बनती, एक साथ बैठकर लिखा भी जाता, एक ही तख्ते पर बैठकर दोनों लिखते भी। इस तरह से इन दोनों में बहुत ज्यादा ही करीबी आ गई, यानी निकटता आ गई।
इनकी मित्रता जो है और भी घनिष्ठ होने लगी थी। तो हिंदी के प्रति जो है रामविलास की निष्ठा और भक्ति शुरू से ही अटल थी। इनकी निष्ठा और भक्ति बहुत ज्यादा हिंदी पर थी पहले से ही। तो कोई हिंदी के खिलाफ कुछ कहा तो उनके व्यंग बाणों से जो है बचता नहीं था। अगर कोई भी हिंदी के प्रति कुछ कहे तो उनके व्यंग बाणों से वो बचता नहीं था। ऐसे हिंदी पर उनकी आस्था थी, इसको यहाँ पर लेखक कहते हैं। मुंबई में एक शाम लखनऊ रेडियो का जो प्रोग्राम सुनते हुए मैंने एकाएक अनाउंस द्वारा डॉक्टर रामविलास शर्मा नाम की घोषणा सुनी और सन 1970 को विलास को पत्र लिखा। इन्होंने कहे, मुंबई में एक शाम लखनऊ रेडियो का प्रोग्राम सुना, उसमें एक कहे अनाउंसमेंट था जिसमें डॉक्टर रामविलास शर्मा जी के नाम की घोषणा हुई थी। तो डॉक्टर रामविलास शर्मा जी की जब घोषणा हुई तो मित्र ने डॉक्टर बनने की खबर नहीं दी, इस पर इनको बहुत ज्यादा क्रोध आता है। तब वे 1970 को कहे 1970 को विलास को एक यानी रामविलास को एक पत्र लिखते हैं। 30 बरस का साथी रामविलास शर्मा जो है संस्मरण में अमृतलाल नागर ने जीवन की गहरी पकड़ के आधार पर अभिव्यक्ति प्रदान करते हुए जो है मित्र साहित्यकारों के जीवन के विविध प्रसंगों पर प्रकाश डालने वालों ने संस्मरण साहित्य की अनमोल निधि है। यहाँ पर देखिए जो इनका 30 बरस का साथी रामविलास शर्मा जी, जो कि डॉक्टर बनने की खबर इनको नहीं मिलती तो एक क्रोध से उनको एक पत्र लिखते हैं, फिर वो कहें उसका उत्तर भी उन्हें मिलता है। यहाँ पर क्या है, डॉक्टर जो रामविलास शर्मा जी हुए हुए थे उनकी खुशी भी थी और मित्र ने इस बात को नहीं बताया, इसका दुख भी, इसका क्रोध भी उनको आया था। तो ये जो इनका संस्मरण है, जो 30 बरस का साथी रामविलास शर्मा, उनके व्यक्तित्व के बारे में, उनके यानी किस प्रकार वो कांग्रेस में भी थे, किस तरह से हिंदी पर उनकी आस्था थी, कांग्रेस पार्टी में थे, इनकी किस प्रकार की आस्था थी, सारी बातों की भी इन्होंने इस पाठ में चर्चा की है। ये एक संस्मरण जो है अमृत नागर जी का, ये जीवन की यानी गहरी पकड़ के आधार पर अभिव्यक्ति यानी प्रदान करते हुए मित्र साहित्यकारों के जीवन के विविध प्रसंगों पर प्रकाश डालते हैं। साथ ही साथ ये जो संस्मरण है साहित्य की एक अनमोल निधि है।
तो इसके द्वारा अमृतलाल नागर संदेश देते हैं कि एक मित्र जितना, एक मित्र कितना सच्चा और ईमानदार होता है। इसके कहे इस संस्मरण के द्वारा ये जो है एक संदेश देते हैं कि एक जो मित्र होता है वो कितना सच्चा और कितना ईमानदार होता है और उसकी मित्रता कितनी घनिष्ठ होती है, ये भी बताया है। साफ दिल के मित्र कितने ईमानदार होते हैं, अपने मित्र की किस प्रकार वो मदद करते हैं, इस ये सारी बातों के बारे में इन्होंने इस संस्मरण में बताया है। ये सारी बातें जो हैं इस संस्मरण में इन्होंने बताया है। तो 30 बरस का साथी RAMVILAS SHARM जी के बारे में, उनके व्यक्तित्व के बारे में, उन्होंने किस प्रकार अंग्रेजी जो ज्ञान है उनको था और HINDI पर उनका किस प्रकार आस्था थी, किस तरह से वो क्या है जो बहुत ज्यादा ही इनसे चिढ़ते तो किस तरह से वो चिढ़ाया करते थे, उनके व्यक्तित्व का कोई दोष भी है इसके बारे में भी बताया। और वो किस प्रकार एक ईमानदार, एक सच्चे मित्र इनके रहे और यानी अपनी पत्नी के प्रति और पड़ोसियों के प्रति, बच्चों के प्रति ये किस प्रकार ईमानदार थे, इस बात को भी यहाँ पर इन्होंने बताया। साथ ही साथ अपने मित्र के प्रति इन्होंने अपने अभिप्राय को भी यहाँ पर बताया है। तो इतना ही आपका पाठ था 30 बरस का साथी RAMVILAS SHARM। अगली कक्षा में किसी और पाठ के बारे में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।